कि नमश्कार मैं हूं अमधरिश कुमार हम्जम्रिश की सिरीज़न के बारे बताह रहा हूं मैं पंको पर नेयले के बारे बताने शाहा हूं ग्राम नियाले का जो कॉंसेप्ट है उसको मैं प्रेलेंस और मेंस के पहुंच बेसे डिस्कस करूँगा और उसमें वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा जो आपके एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है तो मैं स्टार्ट करता हूं जैसे कि आप लोगों को पता है कि भारत में लगवक जुडिशरी में 3 करोड केस पैंडिंग है तो ऐसी स्थिदी में यह पेंडेंशी आफ केसे इनको कम कैसे किया जाए इसके लिए 1986 में लॉज कमीशन की रिपोर्ट आई थी उस लॉज कमीशन की रिपोर्ट में 114 लॉज कम फारस्ट लोग प्र सिंदिये。 में पमेने सेटप की जाएं ताकि लोकल की लीगल जस्टिस लोगों को मिल सकें और जूरइक सोल सकें तो यह की मिया क swatch की तो यह यह एक कामों सेध़ रिक्मर्डेसिन की रिक्मंडेशन थी educate तो इक तो यह कि लाव कमीशन ने अपना रिकमेंडेशन दिया था किसके लिए फॉर इस्टाबिश्मेंट ऑफ ग्राम नियायल है उसके बाद फिर आप देखेंगे कि हमारा जो कॉंस्टिशन है उस कॉंस्टिशन में डिरेक्टिब प्रिंस्पर पॉप स्टेट पॉलिसी राजी के नीति जिन में एक आर्टिकल है आर्टिकल 39A यह कहता है कि भारत में फ्री लीगल एड निशुल्क साहिता निशुल्क बिदिक साहिता फ्री लीगल एड प्रोवाइड करना यह स्टेट की ड्यूटी है यह राज्जी का करतब्य है देखिए बारत में हर व्यक्तित उतना सक्षम नहीं है इतना capable नहीं है कि वो lawyer को hire कर सके और उनकी fees पे कर सके तो ऐसे में जो beaker section है जिनके पास कह सकते हैं advocate नहीं होते हैं तो हमारे constitution में यह provision है कि वो जो है remedy ले सकता है और कह सकते हैं कि सरकार की duty बनती है कि सरकार जो है वो सभी लोगों को free legal aid प्रोवाइड करें लेकिन यहां यह चुकी DPSP में है तो justice level नहीं है में इस binding नहीं है यह state के लिए तो यह मैंने आपको दूसरे division बता है एक तो मैंने में law commission के report के बारे में बता है एक मैंने आपको DPSP के articles के बारे में बता है तीसरी बात मैं आपसे यह करना चाहूंगा कि इसके लिए act पास किया गय है कि इसको बोलते है ग्राम नियायले act 2008 यह act के द्वारा यह provision किया गया कि जो पंचायट है उस पंचायट के intermediate level पर मिस मध्यवर्थी स्तर पर मिस पंचायट समीति के स्तर पर ग्राम नियायलों की स्थापना की जाएगी पंचायट के लिए और यह जो ग्राम नियायले कि जिनका establishment होगा यह local level पर local bodies में लोगों को justice प्रोवाइट करेंगे जिससे जो इंडिया में cases की ज्यादा चल रही है वो कम हो सकेगी लोगों को कह सकते हैं एक त्वरित नियाय मिलेगा और justice जल्द जल्दी प्रोवाइट किया जाएगा लोगों को एक कह सकते हैं कि स्पीरी ट्राइल हो सकते हैं जल्दी से जल्दी तो इस concepts के तहत राइट इस सोच के तहत यह act लाया गया था जिसमें प्राभधान मैंने आपको बताया कि intermediate label पर जो है वो ग्राम नियायले की स् establishment होता है कौन करेगा बात यह है तो इसके लिए जो state government है कोई भी state government वो ग्राम नियायले का establishment करेगी with the advice of high court concerned high court उस high court उस राजी के high court से concern करके advice लेके परामर्ज से जो है वो ग्राम नियायले का establishment हो सकता है किया जा सकता है सबसे खास बात है कि यह जो नियायले होंगे इनकी जो कह सकते हैं कि यह जो पनिस्मेंट देंगे इनके जो पनिस्मेंट का जो कह सकते हैं क्याप है यह maximum two years तक का है दो साल तक की सजा यह सुना सकते हैं और साथ में सबसे खास बात है कि यह जो ग साथ में civil cases तो इस दो प्रकार के cases को सुनने का काम ग्राम नियाले का है तो यह तो मैंने आपको उसके बारे में concept बता रहे तो ग्राम अब आप से सबसे important बात है कि ग्राम नियाले का concept क्यों लाया गया तो आप समझ सकते होंगे कि भारत में case की dependency बहुत ज्यादा है और इसलिए जल्दी से जल्दी त्वरित नियाय लोगों को मिले तुरंत जल्दी से जल्दी लोगों को नियाय मिले उससे फाइदा यह होगा कि जो जुदिशरी है बर्डन भी कम होगा और सासाथ में यह भी है कि अगर यहां कोई इसके खिलाप आप अपील भी कर सकते हैं डिस्टी कोर्ट में कर सकते हैं या अपील का भी प्रोविजन है और मैं आपको यह बताना चाहूंगा ज़्यादा कि इससे एक सबसे भास बात यह अभी यह चर्चा में इसलिए था क्योंकि बहुत सरे रज्यों ने ग्राम नियाल को सेट अप करें और इससे जो है भारत की जो न्याई विवस्ता है वो कह सकता है कि उसमें जो पैंडिसी ऑफ केसे राइट वो कम होगी और जल्दी से जल्दी लोगों को न्याई मिलेगा और लोकल लेविल पर ही मामलों को सुलजाया जाएगा जिससे की ऊपर की जुदीशर जस्तिस के चैलेंज़ेश है उसके साथ तो मैंने आपको जो है ग्राम नियाले के बारे में जो मुख्य मुख्य बातें थी जो important important चीज़ें थी वह मैंने आपको बताई है अब भारत में लोगों को justice प्रोवाइट करने में ग्राम नियाले किस तरीके से अपना रोल प्ले क करेंगे यह प्रस्ण आप से पूछा जाएगा तो यहां पर आपको बताना है कि उनके क्या राइट से क्या अधिकार हैं इंडिंग जुडिशरी में किस तरीके का चेंज़े जाएगा इस तरीके से आप उसका अंसर लिख सकते हैं तो मैंने आपको कॉंसेप बता हैं आप